जय हिंद दोस्तों, एक काफ़ी बड़ी खबर आ रही कि rafale deal में केंद्र सरकार ने मतलब मोदी सरकार ने ऑफसेट क्लास में देरी पर फ्रांसीसी कंपनी पर जुर्माना लगा दिया। क्योंकि दोनों देशों के बीच हुई कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू का 50 फ़ीसदी ऑफसेट के तहत वापस आना था। साथ ही दसाल्ट एविएशन और उनकी सहयोगी कंपनियाँ जो हैं, सैफरन और थेल्स को सात वर्षों के समय में इसे पूरा भी करना था। अब जो ऑफसेट सौदा है, उसके तहत सौदे का तीस फ़ीसदी हिस्सा भारत में खर्च करना ज़रूरी था, लेकिन फ्रांसीसी कंपनी ने तय समय सीमा में इस रकम को खर्च नहीं किया। इसके साथ ही भारतीय कंपनियों पर दक्ष नहीं होने का आरोप भी फ्रांसीसी कंपनी ने लगा दिया। अब आप समझ सकते हैं, इस डील में एक नाटकीय पेच आ गया है कि मोदी सरकार ने फ्रांस के साथ राफेल सौदे में ऑफसेट पॉलिसी के वादे पूरे नहीं करने पर कंपनी पर भारी जुर्माना लगा दिया। भारत ने सितंबर 2016 में फ्रांस से 36 राफेल लड़ाकू विमान खरीदे थे और इस सौदे के तहत ऑफसेट पॉलिसी भी एक बड़ा क्लॉज था, जिसके तहत जो फ्रांसीसी विमान निर्माता कंपनी थी दसाल्ट एविएशन और एमबीडीए को भारतीय रक्षा क्षेत्र में जो जितनी भी अनुबंध राशि था उसका तीस फ़ीसदी निवेश करने का एक पेच भी डाला गया था। अब इसी के पूरा नहीं होने पर मोदी सरकार ने यह कदम उठाया है। ये जो 2016 में समझौता हुआ था, ये 7.8 अरब यूरो, लगभग 8.8 अरब डॉलर का समझौता था। इस समझौते के तहत दोनों देशों के बीच हुई कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू का 50 फ़ीसदी हिस्सा ऑफसेट के तहत वापस आना था। साथ ही दसाल्ट एविएशन और उनकी सहयोगी कंपनियाँ जो हैं सैफरन और थेल्स को सात वर्षों को समय में से पूरा भी करना था। अब ऑफसेट पॉलिसी के तहत जब भारत किसी भी देश या विदेशी कंपनी से रक्षा उपकरण खरीदता है तो कंपनी को उसकी तकनीक के बारे में जानकारी देनी होती है। इसका मकसद यही है कि भारत आगे चलकर रक्षा उपकरणों के निर्माण को बढ़ावा दे सके, साथ ही विदेशी निवेश भी हासिल कर सके। फ्रांसीसी कंपनी ने कहा कि उसे कोई भारतीय दक्ष कंपनी अभी तक नहीं मिली, जबकि डीआरडीओ के एक वैज्ञानिक का कहना है कि पिछले काफ़ी समय से फ्रांसीसी कंपनी से स्टील्थ क्षमता, रडार, एरोस्पेस इंजन और मिसाइलों के लिए थ्रस्ट वेक्टरिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए मटेरियल से जुड़ी तकनीकों की मांग की जा रही है। और रक्षा मंत्रालय की ऑफसेट पॉलिसी है, उसके तहत किसी भी रक्षा उपकरण निर्माता कंपनी को भारतीय आपूर्तिकर्ताओं से संबंधित सामान या सेवाएँ खरीद कर भारत के रक्षा उद्योग में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश करना होता है। अब फ्रांसीसी कंपनी का कहना है कि जिन भारतीय कंपनी को तकनीकों का ट्रांसफ़र होना था, वह मूल दक्षताओं को पूरा नहीं करती है।
अब जो ऑफसेट पॉलिसी है उसमें एक क्लॉज है, इसके कहा गया है कि अगर किसी भी देश या विदेशी कंपनी के साथ 300 करोड़ रुपए से अधिक का सौदा हो रहा है तो न्यूनतम थर्टी फीसदी हिस्सा उन्हें भारत में खर्च करना होगा। ये खर्च उपकरणों की खरीद या तकनीक के ट्रांसफ़र पर भी किए जा सकते हैं। राफेल के साथ भी यही क्लॉज था, जो समय पर पूरा नहीं होने से मोदी सरकार ने जुर्माने का यह कदम उठाया है। तो समझ गए होंगे ऑफसेट क्लास क्या है, जिसके तहत राफेल बनाने वाली कंपनी के ऊपर जुर्माना लगाया गया है। ठीक है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ थी। बने रहिए और भी न्यूज़ों को आपको मिलती रहेंगी समय समय पर। जय हिंद।